If by Rudyard Kipling. If एक पोयम जिसे लिखने वाले Rudyard Kipling है। अगर हम Rudyard Kipling के बारे में बात करें तो उनका जन्म 1865 में और उनकी डेथ 1936 में हुई थी। वह उनके द्वारा जो वर्क्स लिखी गई वह बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती थी और 1907 का समय था जब उन्हें नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर मिला था। तो अब, अब इसी के साथ शुरू करते हैं हमारी poem. If you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it to you. अगर आप अपने सिर को, अगर आप अपने दिमाग को शांत रख सकते हो जब सारे के सारे लोग अपना दिमाग शांत नहीं रखते हैं और आप पे ब्लेम करते हैं, आप पे दोष डालते हैं आपकी गलतियों का और उनके द्वारा की गई गलतियां हैं उनका भी। If you can trust yourself when all men doubt you. अगर आप अपने आप पे विश्वास कर सकते हो उस समय जब सारे के सारे लोग आप पे डाउट कर रहे हैं, but make allowance for their doubting too, लेकिन आप उन्हें यह भी मौका दे कि उनके द्वारा जो डाउट किया जा रहा है कहीं उनका डाउट पे भी उन्हें डाउट तो नहीं है। मतलब जो व्यक्ति आप पे डाउट कर रहे हैं तो उनका डाउट करने का जो बेस है कहीं उन्हें उस पे तो खुद डाउट नहीं है। If you can wait and not be tired by waiting, अगर आप इंतज़ार करते हो और इंतज़ार करते करते आप थक नहीं जाते हो, और being lying about don't deal in lies, और अगर आपके बारे में झूठ बोला जाता है लेकिन आप झूठ नहीं बोलते हो, और being hated don't give way to hating, और अगर आपसे नफरत की जाती है लेकिन आप किसी से नफरत नहीं करते हो, and yet don't look too good nor talk too wise, और ना ही ज़्यादा आप अपने आप को अच्छा दिखाने की कोशिश करते हो और ना ही ज़्यादा बेवकूफ़ दिखाने की कोशिश करते हो।
If you can dream and not make dreams your master, अगर आप सपने देखते हो और आप अपने सपने को ही उसका मास्टर, अपने आप का मास्टर नहीं बनाने देते हो। If you can think and not make thoughts your aim, अगर आप सोचते हो लेकिन आप अपनी सोच को ही एम नहीं बना देते हो। यहाँ पे बताया जा रहा है कि हम सपने देखते हैं लेकिन उसके लिए अगर हम किसी तरीके का कोई एक्शन नहीं करते हैं तो सपने ही हमारे मास्टर बन जाते हैं। तो हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। वही दूसरी ओर अगर हम किसी चीज़ को सोचते हैं तो हमें उसे अपने आप को एम ना बना करके उस पे हमें किसी तरह का एक्शन लेना चाहिए। If you can meet with triumph and disaster, अगर आप जीत या हार से मिलते हो, आपके द्वारा किसी तरीके का कोई अचीवमेंट प्राप्त किया गया या फिर आपके द्वारा किसी तरीके का लॉस हो गया, and treat those two imposters just the same, और आप उन दोनों को एक जैसा ट्रीट करते हो। If you can bear to hear the truth you have spoken, अगर आपके अंदर यह साहस है कि आपके द्वारा बोली गई बात को आप सुन सकते हो, twisted by knaves to make a trap for fool, उन लोगों के द्वारा जिन्होंने आपकी बातों को तोड़ मरोड़ करके दूसरों के लिए एक जाल बना दिया है। मतलब आपने किसी तरीके का कोई बात बोला है और उसे उसमें किसी तरीके का फेर बदल करके उसी बात को किसी दूसरे पर्सन को बताया गया और दूसरे पर्सन ने आपको आ, उस पर्सन के द्वारा बोली गई बात को बताया कि आपने मेरे बारे में या आपने इस तरीके की बात की है, आप ही के सामने तोड़ मरोड़ करके। और watch the things you gave your life to, और उन चीज़ों को आप देखते हो जिन्हें आपने अपनी ज़िंदगी का बेशकीमती समय दिया है, ब्रोकन टूटते हुए, and stood up and built them with worn out tool. तो उन सारी की सारी चीज़ों को जिन्होंने अपने, जिसे आपने अपने ज़िंदगी का एक अहम समय दिया है, उन्हें टूटते हुए और फिर से उन्हें आप खड़ा करते हो अपने द्वारा इस्तेमाल किए गए उन सारी के सारे टूल्स से, जिन टूल्स का इस्तेमाल करके आपने उन्हें बनाया था, उसी टूल्स का इस्तेमाल करके आप उसे दोबारा बनाने लगते हो जब वह पूरी तरीके से बर्बाद हो चुका है।
If you can make one heap of all your winnings, अगर आपने अपनी ज़िंदगी में जितनी भी चीज़ें जीती है उसका एक पहाड़ बना दो, and risk it on one turn of pitch and toss, और उसे किसे, तो जिस जितनी भी चीज़ों को आपने जीता है उसका एक पहाड़ बना दो और उसे रिस्क डाल दो एक टॉस पे, एक गैम्बलिंग गेम पे, एंड लूज, और उसे हार जाओ, and start again at your beginnings, और वापस से उसे बनाने की शुरुआत करो, and never breathe a word about your loss, और आपने क्या खोया उसके बारे में कभी भी किसी को ना बताओ। If you can force your heart and nerve and sinew, अगर आप अपने दिल, अपनी नर्व्स और अपनी मांसपेशियों को फोर्स करते हो to serve your turn long after they are gone, कि आप अपने दिल, मांसपेशियों को और नब्जों को आप ऑर्डर देते हो कि वापस से आपके पास आपका साथ देने के लिए आ जाए जब कभी भी आप बुलाओ। And so hold on when there is nothing in you, तो उस समय वह आपके पास आए जब आपके पास कुछ ना हो, except the will which says to them, सिर्फ आपके पास क्या हो, आपकी मन की इच्छा जो उन्हें बोलते हैं होल्ड ऑन, रुक जाओ। If you can talk with crowds and keep your virtue, अगर आप भीड़ में रह रहे लोगों से बातें करते हो और आपकी जो क्वालिटीज़ है, जो अच्छी क्वालिटीज़ है, उसे भी अपने साथ रखते हो, और walk with the kings nor lose the common touch, और जब आप राजाओं के साथ चलते हो, घूमते हो, फिरते हो, लेकिन आपका जो कॉमन टच है, जो आप ग्राउंडेड पर्सन है, कॉमन रहना, उसे नहीं भूलते हो। If neither foes nor loving friends can hurt you, अगर ना ही आपके दुश्मन और ना ही आपके दोस्त आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। If all men count with you, अगर सारे के सारे लोग आप पे निर्भर करते हैं, बट नन टू मच, लेकिन ज़्यादा नहीं। मतलब अगर आप किसी के साथ रहते हो तो उसकी भी एक बाउंड्री होती है। आप साथ में रह रहे हो लेकिन आप अपनी लाइफ की हर एक चीज़ उन्हें नहीं बताते हो।
If you can fill the unforgiving minutes with 60 second worth of distance run, अगर आप आपके द्वारा जो अपने आपके पास जो समय होता है उस समय के एक मिनट के जितने भी 60 सेकंड है उसका इस्तेमाल करके आप किसी दूरी को तय करते हो। Yours is the earth and everything that's in it, तो यह दुनिया तुम्हारी है और इस दुनिया में पाई जाने वाली हर एक चीज़ तुम्हारी है। And which is more you'll man my son, और जिसके कारण आप जो बनना चाहो आप वो बन सकते हो। आप एक महान पुरुष बन सकते हो। आप जो भी अचीव करना चाहो और वह आप अचीव कर सकते हो मेरे बेटे। तो यही थी poem if by Rudyard Kipling.